नमस्कार में अश्नापटारे मौसम दरप्रण में आपका स्वागत करती हूँ चलिये जानते किस राज्य में कैसार हैगा मौसम पिछले 24 घंटों के दरण हलकी से मध्यम बारिष सिक्की मूपई माले पशिम बंगल और असम में मध्यम बारिष के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिष हुई उत्तर पुरु आंदमन और निकोबर द्विप समो केरल तर्टिय करनाटक मराठवडा के कुछ हिस्सों में आंतरी कोडिशा और पुरुवत्तर बिहर में भी हलकी से मध्यम बारिष हुई तेलंगाना में एक या दो स्थानों पर हलकी से मध्यम बारिष हुई लक्षदीब कोकन और गोवा वीदर्बा के कुछ हिस्व और मध्य प्रदेश गुजरात और जम्मो कश्मिर के अलग-अलग हिस्व में भी हलकी वारिष हुई पूर्वी धर्बा के कुछी स्वमे नदी और उत्तरा खंड उत्तर पश्मी राजस्तान पंजा भर्याना दिल्दी दक्षिन उत्तर प्रदेश पूर्व उत्तर मद्य प्रदेश चतिस गर्ड जारकंड के पश्मी भाग और अंतरी कोडिशा में एक या दो स्थानों पर लू पूर्वी धर्बा के कुछी स्वमे नदी और उत्तर पश्मी राजस्तान पंजाब भर्याना दिल्दी दक्षिन उत्तर प्रदेश पूर्व उत्तर मद्य प्रदेश चतिस गर्ड जारकंड के पश्मी भाग और आंतरी कोडिशा में भी ये दो स्थानों पर लू की स्थिति बन सकती है दस जून को आने वाल एक कमज़र पश्मी विक्षोब के प्रभास से उत्तर भारत की परवती एक शेत्रों में और मैदानी इलाकों में 10 से 14 जून के बिच अलग अलग जगों पर बारिश होगी वर्तमान में हरियाना और एंसे और दिल्ली में भीशंगर में और लूका प्रकॉपजारी और संपूरने इलाके में तापमन में उच्छल देखने को मिल रहा है परउन्तु उत्तर भारत की मैदानी राज्जों में कई दिनों के बाद हलकी बारिश की गतिविद्या वापस लोटेंगी 10 जून को एक कमदर पशिमी विक्षोब उत्तरी परवती एक शेत्रों में प्रवेश करने वाला है जिसकी वज़े से एक प्रेरी चक्रवाती है सर्कूलेशन या हाओ का क्षेत्र उत्तर पशिमी राजस्तान पर विकसित होने की संबावनाई बन रही और साथ ही दो विपरित हाओ की मिलन से इलाके में बादलवा ही देखने को मिलेगी और पच्छवा दक्षिम पूर्वी हाओ के टकराव से एक ट्रप उत्तर पंजब से लेकर उत्तर हरियाना यूपी के तराईक शेत्र बिहार पशिमी बंगाल तक बनेगी जिस कारण हरियाना के उत्तरी जिलों में पंचकुला, अमबाला, यमुना, नगर, कुरुक, शेत्रकारनल, वो पानीपत में प्रिमानसुन गतिवे देया, हल्की बुन बांदी बारिश और तेज अंधर चलने की संभावनाई अगले 24 से 48 घंटों में मानसुन के गोवा, उत्तरी करनाटक, दक्षिनी, महराष्टा, दक्षिनी, आंधर प्रदेश पशिम, बंगाल के अनना इलाकों और बिहार के उत्तर पूर्वी इलाकों में दस्तक देने के लिए परिस्तित्या बिल्कुल अनुकुल बनी हुई है दक्षिनी, उत्तर प्रदेश, पूर्वातर मध्य प्रदेश में भी लूग की स्तिती बन सकती है जोदा गर्मी से कुछ राहत मिल सकती है, हाला कि ये बोचारी हलकी रहेंगे और कुछ खास होनी की उमीद नहीं है मीडिया रिपोर्ट्स के मतविक आएमडी ने बताए कि मानसुन सामन्य गती से आगे बढ़ रहा है अगले दो दिनों में इसके महारष्ट पहुंचने की संभावना है और उसके बात के दो दिनों में पूरे मुंबई में मानसुन पहुंच जाएगा महारष्ट की बात करें तो महारष्ट में जबर्दस गर्मी और लू से रहत मिलने की बड़ी आशंका है महारष्ट में गुरुवार को विशंग गर्मी से थोड़ी रहत मिली भारती मुंबई से प्रदेश के ज़्यादा तर हिस्सों में आंसमान में आंशिक रूप से बादल चाहे रहेंगे और कई कई गरस के साथ हल्की बारिश बहुत चारे पड़ सकती इससे तापमान में गिरावट आएगे और गर्मी से रहत मिलेगी मुसम का ये मिजाज अगले कई दिनों तेक बना रहेगा इससे पहले बुद्वार को भी महाराष्ट के विदर्वे में जोर्दार गर्मी और लुका प्रकॉप जारी रहा है इस दोरान प्रदेश के साथ साथ देश में सबसे ज्यादा अधिक्तम तापमान राजस्तान के स्री गंगा नगर के साथ सायक्तो रूप से ब्रह्मपूरी में चेयाली दर्शम्डो दो डिगरी सेल्सियत दर्श किया गया है महाराष्ट के रतनागिरी मुंबई पुने ठाने नाशिक धूले माले गाव एमद नगर औरंग अबाद जलगाव अकोला नांदेड बीड परबनी लातूर कोलापूर सांगली इन जिल्लों में प्रिमानसुन बारिश के आसार है खबर में फिलाल इतना ही इसी के साथ देखते रहें मौसम दर्पन चानल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइक ओन दपाई वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए